टीवी इंडस्ट्री में आई दिन ब्रिक अप और पैच अप की खबरे सामने आती रहती हैं कई दफा तो तमाम सिलेब्स का रिष्टा खतम होने के बाद ऐसी ऐसी बाते सामने आई कि हर कोई दंग रह गया ऐसे कई टीवी सिलेब्स हैं जिनने लेकर दावा किया गया कि उनके पार्टनर को भनक लग गई थी कि वो उन्हें धोके में रख रहे हैं ऐसे में उनके पार्टनर ने दिश्टा खतम करना ही बहतर समझा कुछ सिलेब्स का जिक्र हम यहाँ पर इस वीडियो में करने वाले हैं इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है प्रियांग शर्मा का स्प्लेट्स विला में प्रियांग शर्मा ने दिव्या गरवाल संग अच्छी बॉन्डिंग बनाई लेकिन बिग बॉस में आते ही वो इस कदर फिसले की दिव्या के मन से उतर गए प्रियांग ने इस शो में बिनाफशा सुनावाला संग नस्दी क्या बढ़ाना शुरू कर दिया दिव्या ने इस शो में बतौर गेस्ट आकर प्रियांग की खूब धजिया उड़ाई थी और नाशनल टेलेविशन पर ही उन्होंने अपने ब्रिक अप की अनॉंसमेंट कर दी थी शरद मलोत्रा दिव्यांका त्रिपाठी को जब शरत से धोगा मिला तो वो ये बात एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी नाशनल टेलेविशन पर दिव्यांका ने कहा था कि वो अपने प्यार को पाने के लिए अंधविश्वास की रास्ते पर भी चली गई थी इजास खान सालों पहले इजास खान टीवी आक्ट्रेस अनिता सनन्दानी को डेट कर रहे थे इजास ने बुरी तरह से अनिता का दिल तोड़ा था नाशनल टेलेविशन पर खुत इजास खान ने कबूल किया था कि उन्होंने एक शक्स का दिल बुरी तरह से दुखाया था जिसका रिक्रेट उन्हें आज तक है चोटी बहु की शूटिंग के दोरान ही अभिनाश और रुबिना दिलेक के बीच नस्दी क्या बढ़ी थी कुछ समय बात ही रुबिना अभिनाश से अलग हो गई क्योंकि अभिनाश उन्हें धोके में रख रहे थे सना खान और कोरियोग्राफर मेलविन लुइस के लिंक अप की खबरे आग की तरह फैली थी कुछ ही समय में दोनों के ब्रेक अप की खबरे भी सामने आने लगी थी सना ने बात में इंटर्व्यू में खुलासा किया था कि मेलविन ने उन्हें धोका दिया है संजीदा शेक संजीदा शेक और आमिर अली की सालों पुराने शादी पर तब आचाए जब उनका नाम बॉलिविट के एक हीरो से जोड़ा जाने लगा संजीदा इस समय अपनी मा के साथ रहती है अंकित गेरा अंकित गेरा को लेकर खबरे आई थी कि वो रूपल त्यागी और अदा खान को एक साथ देट कर रहे थे रूपल को इसकी भनक लगी और तुरंद उन्होंने अंकित संग अपने सारे रिष्टेनाते तोड़ दिये वेल इस वीडियो पर आपकी क्या राय है दो लेट इस नो इन दे कमेंट बोक्स और अलसो दो लाग फोलो और सब्सक्राब तो तेली मसाला on Facebook, Instagram and YouTube